आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप जादा जादा सेर्ट करें जो भी स्टूटेंट्स हैं अगर वीडियो अच्छी रगती है और लगता है कि इससे कोई सीख सकता है तो जरूर सेर्ट है वीडियो को लाइन करें, कमेंट करें, बताएं कि आपको अच्छी वीडियो लग रही है और अगर कोई डाउट आता है तो मैं भी वर्ट्सप ग्रूप बनाने वाला हूं एक नया तो उसमें आप मैं लिंक प्रोइड करतूं आपको डिस्क्रिप्शन में तो सब्सक्रिप्शन में अबार तो और ये भी बताने वाला हूं कि अगर आप 12 में पढ़ रहे हैं तो 12 के दुरान आपको क्या-क्या पढ़ना है आपको आगे वाले एक्जाम के लिए जैसे NDA हो गया, AIEEE, sorry, IIT, JMAX हो गया, इडवांस हो गया, CA हो गया, CA के लिए क्या पढ़ना है, आपको कैसे पढ़ना है, कैसे जारी कर नहीं है, तो यह हम देखते हैं, तो यह देखेंगे हम आगे की वीडियो में, और एक बास बढ़ना है, आपको ये काम करना है, सेल्फ मोटिवेट, सेल्फ मोटिवेट रहना है आपको, सेल्फ मोटिवेट कैसे रखोगे बटो, देखो, वो इंसान सेल्फ मोटिवेट रहता है, जो रोज कुछ ना कुछ सीखता है, जो रोज कुछ ना कुछ ना कुछ ने सीखता है, इस समय लॉकडाउन का, हो रही है, वो समझ नहीं पारे क्या करें, कैसे करें रूचु यह दिमाग में आ रहा है, कि हम जो पढ़ रहे हैं, उसका benefit है भी कि नहीं है, तो बेटा आप इस बात को दिमाग में ना रहा है, कि इसका benefit है यह नहीं है, आप यह देखें, कि मैं आपने आपको improve कैसे कर सकता तो आपको यह कुछ भी सीखें आप, जो भी अपके अंदर skills हैं, आप फोन में जबी आउलाइन बढ़ रहे हैं, तो पढ़ाई किसरे पढ़ाई करें, एक्स्टा चीज़े ना करें, जैसे वीडियो ना रहे हैं, फालतो कि यह सब ना करें, आप अपने लिए टाइम निका जाएंगे, ठीक है, मैं आपको मोटिवेट करता हूँ, आप एक दिन, दो दिन मोटिवेट रहेंगे, उसके बाद कोई फाइदा नहीं है, ठीक है, तो जो का बात है बता रहा हूँ, आपको बहुत ध्यान से याद रख नहीं है, आपको रोज बढ़ना है, पहला का रोज दोसरा काम, आप पढ़ेंगे, जरूर सीखेंगे, इसके बाद अगर आप नूच्पेपर की हैवट बनाना चाहते हैं, तो आप नूच्पेपर की हैवट बनाना चाहते हैं, तो आप नूच्पेपर की हैवट बनाना है, जैसे इंग्लिस नूच्पेपर पढ़ें, अगर उसके बाद आप सुब्य वोड़के एकसराइज योगा जरूर के जिए जिए अब पढ़ते हैं तो उसमें आपको योगा के बारे में पता होगा आपको तो आप टीवी पे बाबाराम डेले में बहुत सारे हैं जो मोटिवेट मतलब सेल्फ मोटिवेट होने के लिए जरूरी जब आपको बॉड़ी ठीक रहेगा इम्मुन सिश्टम ठीक रहेगा तो आप ऐसे इनर्जेटिक मुसूस करेंगे और अच्छा थाएं ठीके हरी सब्या थाएं और अच्छा थाएं तो आज हम क्लास को स्टार्ट करते हैं आपको कुसर आप स्क्रीन पे दिखेगा तो मैं क असर। कुसर करेंगे हम स्क्रीजनकं के लिए मन्य्यक्योज मंटे के क्लास में पता चलेगा तो आज हम पढ़नेवाले हैं तो आप जारूर करें मुझा कहा रहा है बहुत है है और सबस्क्राइब जरुम करें चाले हैं अब क्षूम्स के रहा है स्वोगिः और इस इस ऊप्र 아파ia कोो सिपने स्विए लिए जो x belongs कर रहा है वो कर रहा है 0 1 2 3 4 5 ठीक है बटाओ यह आपको कुस्सर दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पर कुस्सर दिख रहा होगा क्या दिख रहा होगा यहां पर कुस्सर दिख रहा होगा को कि अब इस कुसल को करना बहुत असान है आपको डॉमीन पता है यह आपका डॉमीन और यह क्या आपका रेंज है अब एक्स के वैलियों कहां से नातर कोड़ कर सकते हैं 0 से देकर 5 तर तो यह मजा कुसल है लेकि मजा कुसल से अची बात यह है कि आप आज भी कुछ वीडियो जब देख रहे हैं तो अब यह सीख रहे हैं तो देखो हम क्या लिखेंगे इसे आर इकोस टू एक्स के वैलियो तो जीरो ब्लस 5 फाइफ आए एक्स की वैलियो वन पूट करो तो य की वैलियो क्या जाएगी शेट है एक्स की वैलियो तो य की मैली सफाह थो ना इसके बाद अगर मैं इसमें फाइब करूँगा तो यह आ जाए गट है यहीं आएगा आपकी पास अब हमें द्लिब निकालना है इसमotरा को डियो में निकालना है और रेंज करें आप वीडियो को एच करें और रेंज आप वीडियो को पवाँज करें और मुझे बताएं कि डिबेन क्या होगा रेंज क्या होगा आपके 10 स नριंगा है तो आपने वीडियो बॉस करके डॉमिन रीज लिट दिए होगा तो डॉमिन और रेज आप अब आपसा चेक करें क्या है डॉमिन जीरू 1 2 3 4 5 रेंज क्या है? 5, 6, 7, 8, 9, और 10. ठीक है? तो यह डोमेश है और यह रही जाब कि जो भी प्रावल्म है आप कर्मेंट में लिख सकते हैं ठीक है? तो उससे मुझे पता चल जाएगा तो यह होगी आपके पास कोसे नमबर 6 अगर कोई डाउट है और कमेंट में लिख सकते हैं मैं आपको उसमें आपको आसर देने की पूरी कोस करूंगा और मैं वर्ट सा गुरूब भी बना रहा हूं जिससे आपको जादा कि प्रावल्म होगी अब बैटे जो नेक्स कोसर है कोसर नमबर 7 आप देखते हैं कोसर नमबर 7 आपको कोसर नमबर 7 देखेंगा इस स्क्रीन पर यहां देखेंगा आपको तो आप देखना है कोसर नमबर 7 क्या क्या रहा है कोसर नमबर 7 क्या रहा है write the relation r write the relation r दिखेंगे आपको r equals to x, x cube x, x cube and x is x is a prime number less than 10 x is a prime number prime number less than 10 ठीकिए less than 10 in roster form write it rest to roster form सिर्फ roster form में लिखना इसे तो बहुत असान है in roster form हमें लिखना से इसे roster form ठीकिए अब देखो roster form में लिखना कितना असान है इसे उसे लिखने आपको तो अब भूंत रहे हैं इसका solution तो x is a prime number सबसे पहले बात करते हैं बैटो सब बीनिक अब prime number prime number कोंसे होते हैं तो पता पाले हो साहे मुझे की prime number वो number होते हैं कमेंट करें अब फटावड वीडियो को पहुँच करें दोवारा अपने यूर्प पोचलिए और जिनकी फैक्टर मोर्दें बते हैं जैसे कि кров $ यां के क्या होते हैं प्राइं नम्ब्र प्रजिनका और न्न 2 फैक्टर नहीं हो सकते किया नहीं हो सकते हैं तो टू कीती था क्या सिसंक्तर मुर्दें नहीं हो सकते है इसके 3 1 2 3 एक डिफ देशन और भी बढ़ जाती है वह नम्मर जो सिर्फ अपने आप से डिवाइड हो सकते हैं वही प्राइम नमबर होते हैं चीचे तो अगर मैं बात करूं कि इसमें हम बात करते हैं प्राइम नमबर प्राइम नुम्बर लेस देन 10, क्या क्या होंगे बिटा 2 3, 5, 7 ठीके, यही वो नुम्बर है जो सिर्फ अपने आप से रिवाइड होते हैं और जिसके more than 2 factor नहीं हो सकते ठीके, तो अब हमें इसे roster form में लिखना है तो roster form में क्या लेगा अब फटा फट X की value 2 put करोगे बिटा तो Y की value क्या जाएगी 8 variable X की value 3 put करोगे तो X cube की value आएगे 3 का cube 27 इसके बाद 5 का cube 5 5 का cube करोगे तो क्या आएगा बिटा 125 और 7 7 का cube करोगे 343 ठीके रिटा तो this is in roster form here this is a side monitor form and this is a roster form so please tell me what is domain and what is range बिटा आप वीडियो को पोस्ट कर दे और मुझे फटा फट आपको ये बताना है comment करके बताओ बिटा मुझे कि इसमें domain क्या होगा और range क्या होगा फटा मट बताओ ठीके आपने लोगों लिख लिख लिए होगा तो domain क्या है विटा यहां पर domain है 2357 range क्या है 827 125 और 343 ठीके तो आपको ये पुसर अच्छा अच्छा रखते समझ आ गया होगा कोई प्रॉल्म हो तो आप मुझे comment कर सकते हैं message कर सकते हैं ठीके अब बिटार नेक्स्स परते हैं आपको इस 3 पर पुसर दिखेगा और वो दिखेगा पुसर नमबर 8 दिखेगा आपको कॉसर नमबर 8 क्या रिखा हुआ है इसमें let a a क्या बोला है इसने x y z b क्या बोला हुआ है and b and b element जो बोला है वो 1 2 इसमें बोला है find the number of relation from a to b हमें number of relation बताने है from a to b number of relation का मतलब क्या है कि हम कितने number of relation बना सकते है देखो x1, x2, y1, y2 and z1, z2 यह हमारे पास जो होता है यह Cartesian product होता है ठीक है यह हमारे पार relation नहीं होता तो अगर आपको number of relation बताने है number of relation बताने है set के बीच में तो इसका formula होता है 2 की power and a cross b इसका formula क्या होता है 2 की power and cross b and a cross b तो आप फटाफ़ट and a cross b के बहले मुझे बता होगे बहले आप comment कर सकते है फटाफ़ट आप फटाफ़ट क्या करें comment बताएं कि number of element इन a कितना है number of element of b कितना है और and a cross b कितना है तो आप बता पार होगे number of element in set a 3 number of set b कितना है 2 है तो and a cross b का formula क्या होता है and a into and b अब and a की value क्या है 3 है and b की value क्या है 2 तो यहाग्या 6 तो मैं इहां पे लिख सकता हूँ टू की पावर एंड एक क्लोस अंबी और टू की पावर थ्री इन्टु तू क्या जाएगा टू की पावर्सीच और टू की पावर्सीक्स कितना होता है 64 this is the answer ठीक है बहुत असान कुस्ट था आपको यह लगणा होगा बाल में कमेंट करने में प्रॉलम होगी कि बाल में नीचे कमेंट करना होगी तभी सीको गया तभी कुछ नया सीको तो कमेंट आप जरू करें ठीक है तो मैं इस कुछन को रफ कर रहा हूं हमारे पास लास्ट कुसर में हम देखते हैं क्या करना है तो लास्ट कुसर जो लिखा हुआ होगा थो नाइंथ कुसर वो क्या लिखा है लिखा हुआ है है लेकर आर भी ये आपको स्क्रीब कर दिख रहा हूँ है इसका मतलब क्या है जैड प्रॉस जैड क्या है यहां पर इंटीजर नंबर है और यहां की जैड क्या है यह आपके पास इंटीजर नंबर है ठीक है तो यहां पर हम आज देखें तो आज जा दिखाए बटा है एक और भी शॉच डैट एक अब भी बिलॉंग सुज़ और ए माइनस बी ए माइनस बी इस एंटीजर इस एंटीजर ठीक है बटा है फाइंड डोमेइन एंट रेंज हमें क्या निकालना है अब यह अच्छा पुसन दिखा देखते हैं क्या अंसर होगा पहले मैं आप से एक बात बात पुझा जागा हूं कि वाट इस देमीनिक वह इंटीजर नंबर क्या होते है विड़र आपको पता है जो इंटीजर नं अगर मैं बोलता हूं कि 5 इंटीजर है और 7 इंटीजर है अगर मैं दोनों को सब्सक्राइट करता हूं तो मुझे यह बताओ कि इंटीजर है यह नहीं है अब उन्हों के सब बिलकुल इंटीजर है यह तो हम यह देख पा रहे हैं कि अगर मैं एंटी ए और बी दोनों इंटीजर है और मैं इंटीजर मैं से इंटीजर को सब्सक्राइट करूं तो मिलेगा क्या क्या मिलेगा इंटीजर ही मिलेगा तो हम इस बात को समझ भा रहे हैं तो यहां पर जो कंडीजर हैं अगर मैं यहां पर रॉस्ट्र फॉर्म बनाने की पोसिस्ट करूं तो आपको पता है यहां कुतर इंटीजर बन जाएंगे ऐसे बहुत सारी बन जाएंगे क्या चीज़ एलिमेंट्स बन जाएंगे इस आर साइट के अंदर तो वीडियो को पॉस्ट करें और आप मैं देखना चाहता हूं कि कौन-कौन से बच्चे कौन-कौन से स्टूडेंट यह बता सकते हैं कि डोमेंग क्या होगा रेंज क्या होगा देखते हैं वीडियो पॉस्ट करें फटो आप लोगर देखा होगा कि 1580 तो कई बच्चे यह लिख रहे होंगे आपको करना क्या है वीडियो को सेर करना है, सब्सक्राइब करना है, और सब्सक्राइब करना है, और लाइक करना है, ठीक है अटर? तो थैंकि फो रोजे को